की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, है ना। और जो प्रसाद है ये, है ना, हमारे अलग अलग मंदिरों से, एक वैष्णो देवी का प्रसाद है, एक है ना ये हमारे जाखू का प्रसाद है। एक क्वेश्चन है, ठीक है, घर से लेकर यहाँ तक जब आप आए, क्योंकि शिमला में बहुत बंदर है, कितने बंदर दिखे आपको? एक भी नहीं। अभी मतलब जैसे आप आ रहे थे तो कितने थे, अगर ऐसे गिन के बताओगे? पंद्रह बीस, है ना, है ना। एक है जिसको छह का ध्यान है, तो इसका या तो बंदरों में इंटरेस्ट है या कुछ मतलब ऐसा ना कि क्या, क्यों, या तो कि, कि भाई ध्यान रखता है कि बंदर आएगा या काटेगा भाई, है ना। बट ये जो प्रश्न है ना कि जैसे आप यहाँ तक आए और आते हुए आपको कितने बंदर दिखे, इसी के एवज में अगर मैं ये रखता कि जो भी बंदर की फोटो लेके आएगा ना, जितनी फोटो में वो लाएगा, अगर उसको मैं हजार रुपए दूँगा तो तुम्हें याद रहना था, साथ में तुमने फोटो भी लेनी थी, तो क्या होना, तुमने कहीं ना कहीं ढूंढना था ना, क्योंकि तुम और कहीं भी दिख जाए बंदर उसी टाइम दिख जाना था। और सोचो ना फोटो के लिए तुम कैसे तैयार रहने थे और तुमने फोटो ले लेनी थी कि भाई हजार रुपए मिलेंगे। तो ऐसा क्यों हो रहा है? एक सड़क पे जब तुम रोज आ रहे हो, है ना, अब कितने बंदर हमको दिख रहे हैं, हम नहीं, हमारा ध्यान नहीं जा रहा। देखो हर चीज का यही कॉन्सेप्ट है, अगर ध्यान से देखो ना, मतलब डिफरेंस क्या रहा, तुम ध्यान देने लगे, बात है कि नहीं है। द मोमेंट हम चीज पे ध्यान देने लग जाते हैं, ऐसे यही जिसे हम लक के कॉन्सेप्ट कहते हैं, या है ना कि लकी होना, या कि वो जा रहा था, है ना, लकी हो गया। अब जैसे मान लो मैं यहाँ पढ़ाता हूँ, ठीक है, तो जी यहाँ बढ़िया जगह पे पढ़ा रहे हैं, लकी हो गए जी कि, है ना, ऑब्वियसली ये लक की बात है ना कि इतनी अच्छी जगह मिल गई, ये लक की बात है कि हमारा स्टाफ इतना अच्छा है, ये लक की बात है कि हमारे पास टीचर्स इतने अच्छे हैं, है ना, और स्टूडेंट्स आप सब आ रहे हो, देखो यार इतनी सुबह सुबह सब उठ के आ जाते हो, इतनी ठंड में बैठ रहे हो, रोज आ रहे हो। बट इस चीज को समझने की कोशिश करो, हो कब रहा है, जब हम ध्यान दे रहे हैं, है ना, जब एक आइडिया आता है कि ऐसा करना है, तो फिर हमारा ध्यान उस तरफ जाने लग जाता है। ठीक बात है।
जब भी हम इस तरह से कुछ, अगर आपका प्लान है, अब देखो सिंपल सी बात है, बस मैं यही समझाना चाह रहा हूँ कि अगर आपको क्लियर है कि मैं तैयारी कर रहा हूँ और किस चीज की कर रहा हूँ, अगर आपने सिलेबस देखा हुआ है, है ना, अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे हुए हैं, रोज जब आप क्लास में आ रहे हो तो आपको ये क्लियर है कि कल मैंने क्या पढ़ा था और आज मैं अब क्या पढ़ूँगा। देखो इतनी कॉन्टिन्यूटी तो होनी चाहिए ना, एक थोड़ा सा आइडिया या एटलीस्ट ये कि हाँ पिछला कंपाइल होके किस कॉन्टेक्स्ट में हम खड़े हैं। और दूसरी बात, पेपर में इसमें क्या चीजें आ जाती है, ये कब आएगा, अगर हमारे ध्यान में, जैसे तभी मैं कह रहा हूँ कि एग्जाम आपके ध्यान में होना चाहिए, मैं किस पेपर की तैयारी कर रहा हूँ, उस पेपर में क्या आता है, ठीक है, किस तरह के क्वेश्चन, तभी जब आपके प्रोसेस में फिर कुछ होगा ना। अब मान लो आप यहाँ पढ़ रहे हो, अब ये नहीं हो गया यार मैं क्लास में सुन रहा था, सर ने अचानक से बोल दिया और वो पेपर में आ गया, मेरी तो लक बढ़िया है। वही ना, उसी की लक अच्छी होगी, लक भी तब सपोर्ट करेगी जब आप ध्यान दोगे, ठीक है, क्योंकि देखो अपॉर्चुनिटीज हमारे चारों तरफ है। अब मान लो मैं पढ़ रहा हूँ, जैसे मैगजीन दिया आपको यहाँ करंट अफेयर्स की, आप उसको देख रहे हो, ठीक है, पीछे उसमें क्वेश्चन थे, आपने क्वेश्चन भी कर दिए। अब ऑल ऑफ अ सडन वो क्वेश्चन करने से हमको रियलाइजेशन हो रही है ना कि अरे ये तो इंपॉर्टेंट चीज थी या मैं भूल गया था। इस चीज का ध्यान रखना, अपॉर्चुनिटीज हमारे चारों तरफ है, है ना। अगर आपका ध्यान, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज क्या हो रही है, ध्यान, है ना, आप ध्यान दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो, इस चीज पे फोकस करो। अब जो आपका मेन प्रायोरिटीज सेट करो। ऐसे क्यों बोलते हैं भाई, जैसे होते हैं न्यू ईयर रेजोल्यूशन बना रहे हैं, अपनी प्रायोरिटीज सेट कर रहे हैं, मैंने ये करना है इस साल, ये सब क्या है, इससे क्या हो। अब मान लो मैं सोचूं कि मैंने एक्सरसाइज करनी है, द मोमेंट मैंने ये सोचा मैंने एक्सरसाइज करनी है, अब मैं अपने घर की तरफ जा रहा हूं तो मेरे को जिम दिखने लग जाएगा, मेरे को योगा सेंटर दिखने लग जाएगा, मैं किसी दोस्त से बात करूँगा भाई सुबह सुबह जैसे बात होएगी ना फिर कि भाई क्या करता है, बोले मैं तो मॉर्निंग वॉक जाता हूँ, मेरे को भी ले जाइयो, बन गया। एक दिन उसने उठा दिया, दो दिन उसने उठा दिया, चौथे दिन मेरा खुद का रूटीन बन जाएगा। समझ रहे हो? तो इस चीज पे फोकस जब भी वही प्रिपरेशन, तभी क्यों बोलते हैं ये प्लानिंग की हम जो बातें कर रहे होते हैं अभी से, हम क्यों ये शुरू से, मतलब डे वन जब तुम मेरे पास आए थे, है ना, जब, देखो सबसे मेरी बात हुई होगी जो भी आए थे, है ना, और जब बात हुई होगी एक बात मैंने जरूर बोली होगी कि भाई पेपर एक दिन है, है ना, एक दिन पेपर होना है, उससे जो पिछला दिन होना है उस दिन हमने रिवीजन करना है, है ना। एक दिन में सब कुछ रिवाइज करना है, ये ध्यान रखना, जो भी हम पढ़ रहे हैं। उससे पहले आपके पास एक महीना होगा, उस महीने में सब कुछ, मतलब एक हफ्ता, है ना, हफ्ते में रिवीजन, उससे पहले महीने में रिवीजन। तो ये जो हम यहाँ डेढ़ डेढ़ दो दो महीने में सिलेबस खत्म कर रहे हैं, लास्ट में ये एक हफ्ता, फिर एक दिन, फिर एक घंटे में रिवाइज होना चाहिए। जो इस प्रोसेस को शुरू से दिमाग में लेके चल रहा है, लास्ट में हमको क्लियर होगा, फिर वो पैनिक अटैक्स नहीं आते। नहीं तो मेन से पहले क्या, सर पैनिक हो रहा हूं मैं तो, रात को मेरे को नींद नहीं आ रही। नींद किसको आएगी? जिसको क्लियर है मैंने ये करना था, उसने फिर वो किया और फिर वो आराम से सोएगा। क्यों? क्योंकि उसको पता है सोना भी जरूरी है, क्योंकि अगले दिन सो के जाऊंगा तो बेटर परफॉर्म करूंगा। उसने सोने की भी प्रैक्टिस करी है, जिस समय पर पेपर होता है उस समय पर उठने की प्रैक्टिस करी है। ये सिर्फ रटा मारने वाली चीजें नहीं है, है ना, एक होलिस्टिक डेवलपमेंट है। इसको हमेशा ध्यान रखना, हम अपनी होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए यहाँ आए हैं, हम सिर्फ फैक्ट्स को याद करने नहीं आए हैं, हमने होलिस्टिकली चीजों को समझना है, सीखना है और अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट करनी है। क्योंकि एक दिन इंटरव्यू होना है और जिस दिन इंटरव्यू होना है उस दिन आपके सामने से चार लोग पांच लोग का पैनल होगा, वो एक एक करके क्वेश्चन पूछेंगे और जो आपने आज तक पढ़ा है उसको कंसाइज करके, कितना टाइम होता है रिएक्ट करने के लिए, तो अब बात कर रहे हैं तो कितना टाइम है रिएक्ट करने के लिए, है ना। आपने जवाब देना, जो बोला बस जैसा लगा वैसा। आप ये थोड़ी सोच सकते हो ये इसको सही लगेगा गलत लगेगा, है ना। आप जैसे हो उस हिसाब से आपने जवाब देना है। मेंस है, आपने जो इतना पढ़ लिया उससे पहले मेंस होगा, उस मेंस में वो बात लिखनी है। इतना पढ़ा था उसमें से एक चीज पूछ ली अपने हिसाब से। हमने पढ़ा एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट, अब वो स्पेसिफिक उसके अंदर जाके पूछ सकता है। हमने विमेन की स्कीम्स पढ़ी, है ना, अब वो स्पेसिफिक विमेन एम्पावरमेंट के थीम से पूछ लेगा। वो जो अप्लाइड पार्ट है उसके बारे में वो कैसे किया जाए, तो शुरू से हमारे दिमाग, तभी जैसे मैं रोज बोलता हूँ भाई लिखो, है ना। और कई लोग ये भी बोलते हैं जी जब पढ़ लेंगे, ये बड़ा डिबेटेबल क्वेश्चन रहता है लोगों का कि लिखना चाहिए शुरू से कि नहीं लिखना चाहिए। तो मैं स्टार्टिंग से क्यों आप पे फोकस कर रहा हूँ कि पहले दिन से लिखो, है ना। उसका क्या मतलब, देखो पहले तो ये है ना, जो रटा है उसको अपने शब्दों में लिखने की कोशिश करो। धीरे धीरे हम एनालिसिस पे आएंगे ना, ठीक है। एनालिसिस के लिए ज्ञान भी चाहिए, है ना, आपको नॉलेज थ्योरेटिकल भी चाहिए। अब आपको पॉलिटी नहीं समझ आ रही है तो जो बिल होएगा, अगर मेरे को ये नहीं पता बिल इंट्रोड्यूस कैसे होगा, पास कैसे होगा, तो जब विमेन को रिजर्वेशन देने की बात हुई, उसके लिए बिल हो रहा है, उसकी इम्प्लीकेशंस की बात हो रही है, ठीक है, हम वो चीज नहीं कर पाएंगे झट से, बट शुरू कैसे भाई, बिल कैसे इंट्रोड्यूस होता है, बिल कैसे पास होता है, एटलीस्ट मैं ये तो लिख पाऊँ अपने शब्द में। फिर धीरे धीरे वो बिल क्या है, बिल को धीरे धीरे लिख पाऊँ याद करके। और फिर एक टाइम ऐसा आया कि हमारे को समझ आएगी, फिर हम बाकी चीजों से, इकोनॉमी से, सोसाइटी से, हिस्ट्री से, है ना, चीजों को जोड़ के, पॉलिटी के साथ जोड़ के, इकोनॉमिक्स के साथ जोड़ के आंसर करेंगे। तो बात सारी क्या है, keep the end in mind. The moment you keep the end in mind, you start planning accordingly. अगर आप अंत के बारे में सोचोगे तो आप उस हिसाब से प्लान करने लग जाओगे, है ना। जब आप उस हिसाब से प्लान करने लग जाओगे तो ऑटोमेटिकली आपको हेल्प मिलने लग जाएगी, ठीक है। अब हेल्प कैसे होती है, अब टीचर है, अब तुम में से ही कुछ बच्चे यहाँ क्लास में जवाब दे पा रहे होते हैं अगले दिन जब पिछले दिन का पूछा होता है, है ना, कुछ नहीं। अब इतनी बड़ी क्लास को क्वेश्चन लिखने को दिया होता है, कितने लिख के लाते हैं, है ना। ये बात है, जो ला रहे हैं वो मेहनत कर रहे हैं, तो उनको फिर और अपॉर्चुनिटीज दिख रही है, मिल रही है, ठीक है। जब आपको प्रॉब-, जैसी प्रॉब्लम फेस करोगे वैसी आपको हेल्प मिलती है। अब कोई बच्चा देखो ना, जिस लेवल की आप प्रॉब्लम लेके आओगे हम भी उस लेवल से सपोर्ट करते हैं ना। अब एक सिंपल सा बच्चा आया है, उसको भी बेसिक चीज नहीं समझ आ रही, उसको थोड़ी हम कर सकते हैं अरे भाई एनालिसिस करो, क्रिटिकली एनालाइज, है ना। स्टार्टिंग में तो क्या होगा, डिस्कस, धीरे धीरे क्रिटिकली एनालाइज। तो हमने क्या करना है, नया साल है, ठीक है, अभी तक जो हो गया हो गया। देखो जो अभी तक चीजें प्लान कर रहे हैं बहुत बढ़िया है ना, सही चल रहे हो, रिजल्ट आते हैं। समय लगता है ऑब्वियसली, जो प्रोसेस है, टाइम है, उतना तो लगेगा, ठीक है। पर हाँ, जो, जो अभी भी फॉल्टर कर रहे हैं तो ये लास्ट कॉल है इस साल की, <laughs> जो नया साल शुरू, क्योंकि ऐसा ना कि अभी जो लोग मेहनत करेंगे सर्दी में ना, उन वो लोग रिजल्ट देते हैं। जब नोटिफिकेशन आने के बाद तो रिवीजन होते हैं, ठीक है ना। तो हम लोग जो मेहनत कर रहे हैं अपने रिवीजन साइकिल्स, है ना, रिवीजन साइकिल्स को प्रॉपर करो, टेस्ट देने आओ, सारे टेस्ट देने आने चाहिए, नहीं तो आप अपना लॉस कर रहे हो, ठीक है ना। कई बार ये भी फीलिंग आती है, जैसे मान लो आप कर रहे हो टेस्ट, अगर घर में कोई कर रहा है, जैसे यहाँ पर है हम डिस्कस भी करते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकते हो, नहीं तो क्या होगा, नहीं तो, तो ये लगता है भी टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन ही गलत है, ठीक है। जैसे पिछला टेस्ट हुआ था ना लास्ट सैटरडे को, तो कितने जब क्वेश्चन चेक किए तुम लोगों ने कि बहुत गलत है जी, इट इज, ये तो आंसर ही गलत है। लास्ट में क्या था वो, इनकरेक्ट, इनकरेक्ट नहीं पड़े हुए थे और हो गया काम। क्या बोलते हो, ये करके समझ आएगा, ठीक है ना। तो वो ये ज्ञान भी प्लस अपना क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना और अपना एक प्लान लेके चलो, जो स्टार्टिंग में है ना, प्लान बहुत जरूरी है।
Keep the end in mind. The moment आपके दिमाग में सिलेबस है, द वो होता है ना, सिलेबस अगर मेरे दिमाग में है, सबको मेंस का सिलेबस मिला हुआ है, दिया होगा सिलेबस मेंस का, है ना, उसको देखना है, ताकि शुरू में हम जब स्टार्ट भी करते हैं क्लास तो यही डिस्कस करते हैं कि हाँ ये ये सिलेबस है, इसको ध्यान से रखो। क्यों? अब कल को मैं अखबार खोल रहा हूँ तो अगर मैं वहाँ पे कोई टॉपिक पढ़ रहा हूँ तो मेरे को क्लिक होना चाहिए, अरे भाई ये वहाँ जुड़ सकता है, तब आंसर निखार लाएगा ना। आप इंटरव्यू में किससे बात कर रहे हो, आपने पिछले दिन कुछ न्यूज़पेपर में पढ़ा था, वो उससे कनेक्ट कर रहा है सिलेबस से, आपने कर दी बात, वो नई वाली बात भी बोल दी, थियोरेटिकल बात भी बोल दी, है ना, यही चाहिए। इस बट वही है जो अभी तक अगर तुम लोगों को, अगर किसी बच्चे को ना मेरे पास पढ़ते हफ्ते से ऊपर हो चुका है ना, और अगर उसको सिलेबस नहीं पता तो गलत रास्ते पे है, है ना। और अगर महीने से ऊपर हो गया और तुम्हें सिलेबस याद नहीं है तो फिर, है ना, और अगर तुम छह महीने पढ़ चुके हो और तुम्हारे पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तुमने नहीं किए हुए हैं तो फिर क्या कर रहे हो, फिर फन कर रहे हो, ठीक है, और फिर कोई मिल जाएगा, है ना, और लटके रह जाओगे। और हमेशा की फिर क्या, जो निकलता है ना वो दिखता है ऐसे कि अरे ये तो अपने साथ ही बैठा होता था, अपने जैसा ही था, है ना, ये तो ऐसी, क्योंकि देखो कोई ना कोई नौकरी तो करोगे, जब कोई और ऊपर बैठेगा आप यहाँ पे, आपको हमेशा ये चीज फील होगी यार ये भी तो अपने जैसा ही था, वो गैप कहाँ गया रह गया। देखो पढ़ते सारे वही चीजें हैं, गैप प्लानिंग गैप स्ट्रैटेजी में रह जाता है, और वो गैप ना बहुत होते हैं। एक एसडीएम और एक बीडीओ, ठीक है, बीडीओ को एसडीएम बनने में कितना टाइम लग जाता है और पेपर में कितने मार्क्स का डिफरेंस था, अब समझ रहे हो, यही बात है आईएएस और एचएएस। एक एचएएस को आई जो एसडीएम बनेगा कोर में आएगा, उसके बाद उसको आईएएस बनने में कितना समय लग जाता है, है ना, बिल्कुल दस से पंद्रह साल है, वो भी जब पॉलिटिकल डायनेमिक्स ठीक है। और मैं एक और बात बोल रहा हूँ, देखो शुरू जब किया था बहुत लोग आए होंगे कि हम तो भी क्लर्क देंगे, ये देंगे, वो देंगे, धीरे धीरे कॉन्फिडेंस खुद आता है। जब पेपर दे रहे हो, हो रहा है ना, पेपर्स देखो प्रीवियस ईयर सॉल्व हो रहे हैं, अगर सॉल्व हो रहे तो बस ठीक है, तैयारी करो, टेंशन क्यों करनी, ठीक है ना। प्री निकलेगा खुद कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है ना, मेंस दोगे खुद कॉन्फिडेंस आएगा। जिसे ये लोग बोलते हैं ना मेरे को कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, कॉन्फिडेंस पेपर निकाल के आता है, आएगा। मेरे को तुम्हें बोलने की जरूरत नहीं कि आईएएस का पेपर दो, तुम सारे दोगे, मुझे पता है। द मोमेंट एचएएस का प्री निकाल लोगे, सबको ही होता है भाई ऐसा तो क्या ही है, इस आईएएस के पेपर में भी हम भी देंगे, ठीक है। और मतलब घबराने की जरूरत नहीं। देखो जो दिल्ली में पढ़ाया जा रहा है, जैसे बोलते हैं ना कि वहाँ पता नहीं क्या हो रहा है, हम भी तो वही कर रहे हैं, क्या डिफरेंस है? और कोई डिफरेंस है तो बताओ, उसको कर देते हैं मैच। अब थोड़ी ये दिक्कत यार, टेक्नोलॉजी है हमारे पास, ठीक है ना, मेहनत करने वाले बनो। और मतलब तुम ऐसा नहीं है मैं खुश हूँ, तुम लोग बहुत मेहनत कर रहे हो, लाइब्रेरीज में बैठ रहे हो, है ना। देखो फल मिलता है, समय लगता है ना, भगवान देख रहा है। सब लोग लाइब्रेरीज में जाते हो, है ना, लाइब्रेरी में शाम शाम तक बैठे हुए हो, बड़ी बात है। मतलब हम लोग भी अब ऐसा होता है, हम ठीक है झरका रहे हैं जो भी बोल रहे हैं, बट देखो रिस्पेक्ट तो आती है यार, ठीक है। और अपनी तरफ से हम कोशिश कर रहे हैं कि एक ना स्ट्रैटेजी बिल्डिंग में हमेशा हेल्प करें, कंटेंट डेवलपमेंट में आपको हेल्प करें, पर और सबको साथ लेके चलो, ठीक है ना। आपके पास ज्ञान है, ज्ञान ना बांट के बढ़ता है, घबराने की जरूरत नहीं है, एक दूसरे को हेल्प करो। ये मैराथन है, ये ऐसा नहीं है कि हमने हंड्रेड मीटर भागना है, हफ्ते महीना पढ़ लिया और प्री निकाल दिया और बस लगी नौकरी, ठीक है ना। इसमें आपको लगातार पढ़ना है, प्री में पढ़ना है, मेंस के लिए करना है, इंटरव्यू के लिए करना है, प्रोसेस ये कंसिस्टेंट है। और घबराना नहीं, सबके साथ वही होता है। जैसे मान लो हफ्ता है, चार दिन पाँच दिन अच्छे गए, एक दो दिन खराब सबके जाते हैं, ठीक है। एक दिन में आप तैयारी कर रहे हो, कुछ घंटे सबके इधर उधर होते हैं, ठीक है, बस ये है। बट जरूरी क्या है, वापस आना, वापस आना जरूरी है, और रोज कुछ ना कुछ करना। और वही होता है जैसे जिम जाते हैं, किसी दिन नहीं एक्सरसाइज हो रही है, बस चले जाओ, जैसे क्लास है बस आ जाओ, नहीं कर रहा पढ़ने का मन, आ जाओ। जब आ जाओगे दस मिनट में बन जाता है लूप, ठीक है ना। बस ये है, कुछ चीजें बहुत इंटरेस्टिंग होगी, कुछ चीजें बहुत बोरिंग होगी, ठीक है। मार्क्स सबके हैं, ठीक है। इंटरेस्टिंग बोरिंग की जगह क्या देखो, पेपर में क्या आता है, क्या उस लेवल को हम पूरा कर रहे हैं, कर रहे हैं तो बस ठीक है, बढ़िया से करो और सो जाओ, है ना। अदरवाइज अपने आप को ग्रो करो, ये है। बाकी मैं यही होता हूँ, ठीक है। कोई भी दिक्कत आ रही है बताओ, है ना, आंसर्स दिखाने हैं, दिखाओ, बस मेहनत करो, ठीक है। मेरे एंड पे जो भी हेल्प चाहिए बताओ, ठीक है। नया साल है, अच्छे से शुरुआत करते हैं। All the best.